दोस्तों आज हम सीखने वाले में बड़ा ही अमेजिंग फार्मूला एक्सल में जो आपके बहुत काम आने वाला है इसलिए यह वीडियो ध्यान से देखी है आज हम सीखेंगे सम प्रोडक्त जैसा कि आप देख रहे हैं यह शीट यहां पर कुछ चीजें लिखी हुई हैं जैसे कीबोर्ड माउस पेंडराइब स्पीकर यहां पर उनकी यूजिट संख्या दी गई है यहां पर सी कॉलम में उस चीज का प्राइस दिखाया गया है नार्मली वेब में हम क्या करते हैं सबसे पहले तो इनको कि दी में मल्टिप्रेशन करते हैं किस तरीके से करेंगे वी अश्ट्रेफ कॉलम सी इंटर को देखते हैं इसके रेट आचुके हैं यहां पर इस तरह से सभी के रेट आगा हैं अब आप क्या करते हैं यहां पर आप some formula लगाते हैं यह देखिए मैंने alt equal से some formula लगा दिया देखते हैं यह वाए 6450 का लेकिन हम आपकी इतनी मेनत बचा सकते हैं किस तरीके से आईए देखते हैं लगाते हैं some product सम टाइप करते ही देखिए आ गया है some product हम इस पर क्लिक कर देते हैं अब यह कह रहा है help में array 1, comma array 2, comma array 3 तो हम array 1 select कर देते हैं जो कि हमारा unit है, comma इसके बाद हम array second c select कर देते हैं जो कि हमारे value है यह करता क्या है basically यह दो array की गुणा करके उनका योग हमें दे देता है unit में हमने select किया है b2 से b9 array, comma दूसरा array c2 से c9 record बंद करते हैं, enter मारते हैं यह देखिए दोनों का total एक ही रहा अब आपको इसके लिए कोई extra column add करने की आवशक्ता नहीं रहेगी आसा है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा आप हमारे चैनल भी बने रहेंगे थाइंक्यू आपको यह वीडियो नहीं रहेंगे रहेंगे ठाल नहीं है ।